हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल क्रिटिनाइन ट्रीटमेंट में, जहां पर हम आपके लिए kidney से जुड़े कई इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहते हैं। ऐसे ही आज हम आपको बताएंगे कि kidney खराब होने के कौन से संकेत होते हैं। तो चलिए जानते हैं। kidney मानव शरीर का एक अहम अंग है, जिसका काम आपके शरीर में जमा गंदगी को यूरिन के माध्यम से बाहर करने का होता है। लेकिन अगर आपकी kidney में किसी कारण से खराबी आ जाए तो इससे आपके शरीर के बाकी अंग भी प्रभावित होते हैं। पर kidney में खराबी जल्दी ही समझ नहीं आती। इसके लिए आपको अपने शरीर में कुछ बदलाव दिखाई दे सकते हैं और इन बदलावों को अनदेखा करना आपकी kidney के लिए हानिकारक हो सकता है। इसलिए अगर आपको शरीर में कुछ बदलाव दिखाई दे तो इनको अनदेखा ना करें और इसका तुरंत इलाज लें। kidney में खराबी के कुछ संकेत हैं जो आपके शरीर में दिखाई दे सकते हैं। आइए जानते हैं कौन से हैं वो बदलाव, जिसमें सबसे पहला है थकान महसूस होना। यदि आप अचानक से चलते-चलते या सीढ़ियां चढ़ने के समय थक जाते हैं या कई बार बिना काम किए ही आपको थका हुआ महसूस होता है तो ये आपकी kidney में खराबी का एक संकेत हो सकता है। ऐसा अक्सर तब होता है जब हमारी kidney में खराब पदार्थ जमा हो जाते हैं, जिसके कारण शरीर में रक्त की कमी भी आ सकती है। साथ ही इससे आपकी kidney में भी खराबी आ जाती है। दूसरा है नींद में परेशानी आना। kidney मानव शरीर में फिल्टर का काम करती है, जिससे मानव शरीर में गंदगी जमा नहीं होती और इससे kidney ठीक से काम करती है। लेकिन आपको अचानक नींद में कमी आ जाए या सोने के समय दिक्कत महसूस हो तो ये kidney में खराबी की वजह हो सकती है, क्योंकि kidney रोग होने पर कई लोगों को स्लीप एनीमिया की समस्या हो जाती है। आइए जानते हैं तीसरे संकेत के बारे में, जो है स्किन ड्राइनेस या स्किन में खुजली होना। kidney में जब खराबी आती है तो इससे शरीर में जमा गंदगी ठीक से शरीर के बाहर नहीं आ पाती और शरीर में रेड ब्लड सेल्स का निर्माण भी ठीक से नहीं हो पाता। इसके कारण ब्लड में खराबी आ जाती है और जब ब्लड में जमा गंदगी नसों के माध्यम से शरीर के बाकी अंगों में पहुंचती है तो इससे त्वचा में खुजली की परेशानी आ जाती है। अगर आपको स्किन में खुजली और ड्राइनेस की परेशानी आ जाए तो ये kidney में खराबी की एक वजह हो सकती है। अगला लक्षण है बार-बार यूरिन रिलीज होना। अगर आपको बार-बार यूरिन रिलीज होने की समस्या आ रही है तो ये kidney में खराबी का एक लक्षण माना जाता है, क्योंकि जब kidney में खराबी आती है तो इससे शरीर में जमा गंदगी ठीक से बाहर नहीं आ पाती और इससे kidney के टिश्यू भी डैमेज हो जाते हैं, जिससे आपके शरीर में यूरिन की मात्रा में बढ़ोतरी हो जाती है और कई बार इसका उल्टा भी हो सकता है, यानी कि आपको यूरिन की मात्रा में कमी आ सकती है। अगर आपको यूरिन की मात्रा में कमी या बढ़ोतरी हो तो ये kidney में खराबी का एक लक्षण होता है।
इसके अलावा यूरिन में ब्लड आना भी kidney में खराबी का एक संकेत हो सकता है। साथ ही यूरिन में झाग या प्रोटीन निकलने की समस्या हो तो यह भी kidney में खराबी का एक संकेत होता है। हाथ पैरों में सूजन होना भी kidney में खराबी का ही एक सिम्टम माना जाता है। तो ये हैं kidney में खराबी के कुछ संकेत जो आपको अपने शरीर में दिखाई दे सकते हैं, जिन्हें अनदेखा करना आपके लिए जानलेवा हो सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको हमारी दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर आप kidney की समस्या से परेशान हैं तो इसके लिए आप कर्मा ayurveda से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा ayurveda उपचार केंद्र में आपको kidney से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मिलता है और यह उपचार पूरी तरह प्राकृतिक है, जिसका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं। कर्मा ayurveda उपचार केंद्र में आपको सफल इलाज के साथ-साथ बेहतर आहार की जानकारी भी दी जाती है, जो आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होती है। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए।